सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं class 11th NCERT principle of mathematical induction mathematics class 11th। अच्छा, उल्टा बोल गए, चलिए समझ में तो आ गया ना आपको। देखिए, principles of mathematical induction का इंट्रोडक्टिव वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, 1 टू 8 क्वेश्चन नंबर अपलोड कर चुके हैं, 9 टू 16 अपलोड कर चुके हैं। आज हम 17 से स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आप इस वीडियो पे पहुंच गए हैं तो ये मान लीजिए कि आपने उसका कंसेप्ट पढ़ लिया होगा, इसलिए उसको हम बताने की ज़रूरत नहीं समझते हैं, ठीक है। ये आर डी शर्मा का 8th क्वेश्चन भी है, क्योंकि आर डी के जो वीडियो है उसमें यही क्वेश्चन आएगा। अब बार बार उसको हम नहीं शूट करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, आर डी में भी यही अपलोड होगा। देखिए, mathematical of sorry principle of mathematical induction में करते क्या है, बताया गया था कि किसी सीरीज को आपको प्रूफ करना है तो सीरीज को प्रूफ करने के दो तरीके हैं। या तो मुझे उस सीरीज की जानकारी हो कि वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, हार्मोनिक है, एक्सपोनेंशियल है, क्या है, हम डिराइव कर लेंगे। अदरवाइज हम टेस्ट करते हैं कि भाई ये सही है या गलत है। तो टेस्ट करने के हमने क्या बताए थे कि पहला स्टेप आप लेते हैं, step 1 for n is equal to 1। Step 1 में आप क्या करेंगे, n is equal to 1 पे इसको टेस्ट करते हैं। 1 का मतलब 1 स्टेप, पहला स्टेप। तो एल एच एस की वैल्यू यहां से क्या निकली है, एल एच एस की वैल्यू आएगी वन अपान थ्री इंटू फाइव, ये इंटू है, डेसिमल नहीं है, ध्यान रखिएगा, यानी वन अपान पंद्रह। तो अगर आर एच एस की वैल्यू भी n is equal to 1 पे यही आती है तो हम कहेंगे कि दिस एक्सप्रेशन या this statement is correct for the value of n is equal to 1। अब हम आर एच एस में भी n को 1 रखते हैं, तो जब यहां पर n को 1 रखोगे तो what will be its value, it will become 1 upon three into two into one, यानी टू प्लस थ्री फाइव। आपको दिख रहा है वन अपान फिफ्टीन आ रहा है। तो आप क्या कहेंगे कि L H S is equal to R H S, so given statement is true, given statement is true for n is equal to 1। यानी पहली वैल्यू के लिए n की वैल्यू, भाई ये फर्स्ट स्टेप है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म होगा, फिर n टर्म होगा, तभी तो इसकी वैल्यू आई है ना। तो हमने कहा भाई 1 के लिए सही है, ठीक है। इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट क्या होता है, दूसरा स्टेज होती है कोई भी एक अननोन वैल्यू आप मान लीजिए के, और आप कह दीजिए कि ये जो स्टेटमेंट दिया है वो उस वैल्यू के लिए सही है। तो हमने स्टेप 2 में क्या माना, हम उसको प्रूफ नहीं करेंगे, हम कहेंगे let this statement, this statement is true for n is equal to k। पे हमने बताया था कि आपको तीन बैरियर, राइटिंग गंदी है हमारी, लेकिन कंटेंट ठीक होगा, आपको हेल्प करेगा। और अगर आपको लगे कि आपको आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना आप जानते हैं कैसे किया जाता है, रेस्ट आप सब जानते हैं, ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। तो हमने कहा ये स्टेटमेंट सही है n is equal to k के लिए। इस बैरियर पे हम इसको टेस्ट नहीं करेंगे, तो n को जब k रखेंगे तो क्या आएगा, <clears throat> one upon three into five plus one upon five into seven plus so on plus one upon n को k रखो तो आएगा two k plus one into two k plus three is equal to. तो हमने कहा ये स्टेटमेंट k के लिए सही मान लेते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ n को k रख दिया तो ये क्या बन गया, one upon three into five, one upon five into seven और one upon two k plus one into two k plus three is equal to k upon two three k plus one, three two k plus three. हमने चेक नहीं किया, हमने ये मान लिया कि ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है। अब तीसरा स्टेप क्या होता है भाई, किसी गाड़ी को चेक करने के लिए तीन बैरियर होते हैं ना। पहला बैरियर वन चेक किया हमने उसको कि it is correct और नॉट. सेकेंड बैरियर एक अननोन वैल्यू के, उस पर हमने मान लिया सही है, उसको चेक नहीं किया। और इसके बाद स्टेप थ्री पे क्या करेंगे हम, के के जस्ट बाद for n is equal to k plus one पे चेक करने जा रहे हैं। जरा देखिएगा, अलग अलग टीचर का अलग अलग अंदाज है। हमने कहा <clears throat> इसका लेफ्ट हैंड साइड हम लेंगे, n को k प्लस वन रखेंगे, राइट हैंड साइड में अपने आप n को k प्लस वन आ जाना चाहिए n की जगह, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, इधर भी k प्लस वन लिखते हैं, उधर भी k प्लस वन लिखते हैं और दोनों साइड को इक्वल कर देते हैं। तो जहां पर इनइक्वलिटी की प्रॉब्लम्स आएंगी वहां तो साथ लेना पड़ेगा, लेकिन हम यहां नहीं ऐसा करेंगे। हम क्या करेंगे, taking L H S of equation one, taking left hand side of equation one, equation one का एल एच एस ले लिया for n is equal to k plus one, तो n को रख दिया हमने k प्लस वन। ध्यान से समझिएगा, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one upon three into five plus one upon five into seven plus so on plus, देखो जब आप n को k प्लस वन लिखोगे तो यहाँ जरा क्या आएगा, ये आएगा टू, n को लिखेंगे k plus one plus one, bracket खोलोगे तो क्या आएगा, टू के प्लस थ्री आएगा, भाई टू के प्लस टू आएगा और एक वन पहले से दिया हुआ है, तो ये एक ब्रैकेट में आ जाएगा टू के प्लस थ्री और इस वाले में दो ज़्यादा हो जाएगा, टू प्लस हो जाएगा, तो आएगा टू के प्लस फाइव। अब देखिए आर एच एस में अपने आप एन की जगह के प्लस वन आ जाना चाहिए अपने आप, और इसके लिए इस बैरियर का इस्तेमाल करेंगे, इस वैल्यू का, तो इसके पहले वैल्यू क्या होगी लिखना पड़ेगा। तो पहले वैल्यू देखिए क्या हो रही है, इधर से थ्री से फाइव हुआ, यानी तीन से फाइव आने में टू बढ़ गया, तो उल्टा आएंगे तो टू कम हो जाएगा, तो इसमें टू कम करो क्या आएगा, टू के प्लस वन, इसमें टू कम करो टू के प्लस थ्री, तो एक्चुअली यही आएगा। ठीक है, तो इसके पहले का स्टेप लिखो जरा, तो वन अपान टू के प्लस वन एक ब्रैकेट में और टू के प्लस थ्री एक ब्रैकेट में। जरा यहां से लेकर के यहां तक देखिए पूरा, आपको ये दिख रहा नहीं दिख रहा, तो इसकी जगह क्या ले सकते हैं, ये ले सकते हैं ना, क्योंकि इसका इस्तेमाल भी करना है। तो आप क्या करेंगे, यूजिंग इक्वेशन वन, इक्वेशन वन का इस्तेमाल, सॉरी इक्वेशन टू का इस्तेमाल हम कर रहे हैं। तो यहां से लेकर के यहां तक क्या लिखेंगे, ये पूरा स्टेप लिखेंगे, क्या आएगा, k upon two three two k plus three और प्लस ये पहले से लिखा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा वन अपान टू के प्लस थ्री और दूसरा ब्रैकेट आएगा टू के प्लस फाइव। अब देखिए हम इसको सॉल्व करेंगे, वो एक बात की बात है, हमको लाना क्या है, हमको कैलकुलेट होने के बाद में इस इक्वेशन में आर एच एस में एन की जगह के प्लस वन आ जाना चाहिए। अच्छा, अगर मैं एन को के प्लस वन लेकर के चेक करता हूं तो आ क्या रहा है, यहां पर के प्लस वन आ रहा नहीं आ रहा, आप कहेंगे आ रहा है। अच्छा, यहां पर थ्री आएगा, अगर मैं एन की जगह के प्लस वन लिखूं तो आप मैथमेटिक्स करिएगा, भाई इंटर के स्टूडेंट है, ये मान लेते हैं कितना कैलकुलेशन आपको आता है। तो जब ब्रैकेट खोलोगे तो आएगा टू के प्लस टू प्लस थ्री, तो एक्चुअली में ये आएगा टू के plus five. I am right? Yes, I am absolutely right. English बोल रहा हूँ <laughs> बोल लेता हूँ, कम बोलता हूँ। तो यानी कि अगर इसको हम कैलकुलेट करें तो दिस वैल्यू शुड कम। देखते हैं कैलकुलेट करके क्या आता है। तो चूंकि जगह नहीं है इसलिए हम यहाँ से लिखना शुरू कर रहे हैं। ठीक, देखिए वीडियो पॉज करके पहले आप अपना कैलकुलेशन खुद करिएगा, इसके बाद देखिएगा। देखिए यहाँ पर एलसीएम क्या दिख रहा है, यहाँ पर एलसीएम दिख रहा है three, two k plus three, two k plus five. यहाँ पर थ्री है, टू के प्लस थ्री है, तो इसका यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो के के साथ मल्टीप्लाई किसका हो रहा है, टू के प्लस फाइव का हो रहा है, <clears throat> प्लस यहाँ पर थ्री हो जाएगा, यही आएगा ना, क्योंकि टू के प्लस थ्री है इसके पास, टू के प्लस फाइव है इसके पास, थ्री नहीं है, तो थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, अपने आप जो रिजल्ट आना होगा वो आ जाएगा। तो इसको खोलो ब्रैकेट को, तो ये क्या आएगा, टू के square plus five k plus three upon three two k plus three in bracket two k plus five. अब आपको स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करके फैक्टर्स करने आते होंगे। थ्री टू जा फाइव, थ्री प्लस टू करेंगे तो फाइव आएगा, तो इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे two k square plus two k plus three k plus three upon three into two k plus three. बस राइटिंग थोड़ी गंदी है और सब बढ़िया है, नहीं मतलब और बढ़िया मतलब दिखना चाहिए यहाँ पर। यहाँ से टू के कॉमन ले लो, <clears throat> ले लिया कॉमन, अंदर क्या बचेगा, के प्लस वन बचेगा, के प्लस वन बच गया, प्लस यहाँ से क्या कॉमन है, three. Splitting the middle term वाले नाइन्थ और टेंथ में आपने फैक्टर पढ़े होंगे, ठीक है, इसलिए हम डायरेक्ट बता रहे हैं। यहाँ से थ्री कॉमन ले लेंगे, यहाँ आएगा के प्लस वन अपान यहाँ क्या है three into two k plus three in one bracket और two k plus five in other bracket. यहाँ से के प्लस वन कॉमन, अंदर क्या बचेगा two k plus three upon three into two k plus three in bracket two k plus five. आपको दिख रहा होगा ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा k plus one upon three into two k plus five. अभी हम बता चुके हैं कि अगर हम राइट हैंड साइड में एन की जगह के प्लस वन लिखते तो the same result will come. It means it is equal to R H S. So लिखेंगे, so given statement is true for n is equal to k plus 1, it means it is true for all the values of n. So this is the question number 17. Note down. I think method आप इसके पहले पढ़ चुके हैं, इससे दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नोट करिए। देखिए ये है एटीन्थ क्वेश्चन नंबर, है ना। 1 plus two plus three up to n is less than two n plus one whole square by eight. ये आर डी शर्मा का एग्जाम्पल 31 है। R D Sharma class eleventh new edition जो है, क्योंकि एडिशन चेंज होते रहते हैं तो एडिशन में क्वेश्चन भी आगे पीछे हो सकता हो। फिलहाल ये मेरे पास जो एडिशन है जिसको देख करके हम आपको बता रहे हैं, इसमें 2021 लिखा हुआ है, तो 2021 एडिशन में ये एग्जाम्पल 31 है। देखो इनइक्वलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है, तो पहले तो वही तरीका स्टेप 1 लेते हैं। हमने क्या कहा स्टेप 1 में, for n is equal to 1, 1 के लिए टेस्ट करते हैं। अब नियमतः एल एच एस की वैल्यू लेस देन होनी चाहिए आर एच एस से, आर एच एस बड़ा होना चाहिए, यही तो कह रहे हैं ना। तो यानी कि एल एच एस क्या आएगा, एल एच एस 1 आएगा ना। देखो बहुत लोग बताते हैं एन को 1 यहाँ रख दीजिए, यहाँ नहीं रखा जाता है। 1 का मतलब 1 स्टेप, 2 का मतलब 2 स्टेप, 3 का मतलब 3 स्टेप, ये ध्यान रखिएगा। और आर एच एस में एन को 1 लिखिए, तो n को वन लिखेंगे क्या आएगा, two plus one, two plus one का होल स्क्वायर बाई एट, यानी कि नाइन बाई एट। अब बताओ ये वन से बड़ा है कि नहीं है? भाई ये इसको देखो ध्यान से, तो one whole number one by eight आएगा ना, तो वन से बड़ा है ना, तो इसका मतलब one is less than nine by eight आ रहा नहीं आ रहा, ये वैल्यू बड़ी है। So it is true, so it is true for n is equal to one, यानी वन के लिए तो सही है, जो स्टेटमेंट लिखा है वो सही है। फिर हम क्या करेंगे, k के लिए इसको सही मान लेते हैं। अब इसको हम सही मान लेते हैं कि let it is true for n is equal to k, यानी हम टेस्टिंग नहीं करेंगे, हम ये मान लेंगे सही है। मतलब एल एच एस में n को k रखेंगे, आर एच एस में k रखेंगे और मान लेंगे जैसा दिया है वो सेटिस्फाई कर रहा है। यानी ये क्या हो जाएगा, one plus two plus three up to so on plus k is less than two k plus one whole square by eight, ये सही है। अब स्टेप थ्री चूंकि इनइक्वलिटी में थोड़ा गड़बड़ है, ठीक है, इनइक्वलिटी में हम एल एच एस लेके नहीं चल, चल, चल सकते हैं, यहाँ एक लफड़ा होता है। क्या लफड़ा होता है? होता क्या है, जैसे टू लेस देन एट है, ठीक है, और मेरी अगर ज़रूरत पड़े तो अगर इस एट को नाइन भी कर दे तो हम अब सही बोल रहे हैं ना, अगर हमें ज़रूरत पड़े तो इसको नाइन करना पड़ जाए तो हम कर सकते हैं, क्योंकि अगर एट टू लेस देन एट है तो टू लेस देन नाइन भी होगा, तो ये काम हम कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमको एल एच एस और आर एच एस दोनों को लेके चलना पड़ेगा। तो देखिए for n is equal to k plus one के लिए हम करेंगे कैसे, ध्यान से समझिएगा, देखो ध्यान से। अब हम for n is equal to k plus one करेंगे कैसे, सावधान। आप कह रहे हो ये चीज लेस देन इसके है, है ना। अगर n को k प्लस वन लिखोगे तो आपको k प्लस वन तक इसको ले जाना पड़ेगा और इसके पहले k आएगा, यानी k के बाद क्या आएगा, k प्लस वन। अगर यहां पर दोनों तरफ मैं k प्लस वन प्लस कर दूं तो क्या कोई दिक्कत आएगी? यानी कि मैं यहां कर दूं one plus two plus three up to so on, k तक तो आपने लिखा ही है, और यहां लेस देन लिखा है आपने क्या, टू के प्लस वन का होल स्क्वायर बाई एट। अरे भाई अगर यहाँ पर एक के प्लस वन हम प्लस कर दें इधर और के प्लस वन इधर कर दें तो क्या इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो सक हो जाएगा? नहीं होगा। यानी कि ये चीज तो आपकी पी के प्लस वन आ गई, नहीं आ गई। अब वो चीज क्या आनी चाहिए, वो चीज आनी चाहिए, अगर n को k प्लस वन लिखते हैं तो ये क्या बन जाएगा, अगर n को रखो जरा k प्लस वन तो ये two k plus one plus one ऊपर आएगा ना, मतलब टू के प्लस थ्री। तो एक्चुअली में अगर इसको सॉल्व करके टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर बाई एट कर दो, ये चीज सॉल्व करके, और आप कह दो कि ये जो चीज है ना वो टू के plus three whole square by eight से छोटी है, तो आपका स्टेटमेंट सही होगा नहीं होगा, हो जाएगा ना। तो इसको कैलकुलेट करते हैं जरा, ठीक है। मतलब अब आप कहेंगे आपने तो लेस देन लिख दिया, लिख दिया ना, लेकिन ये अभी हम अपने आप लिख दिया, दोनों तरफ के प्लस वन लिख दिया। अब हम दिखाएंगे ये चीज़, ये चीज़ आ रही कि नहीं आ रही है। देखो ध्यान से, ये क्या है, one plus two plus so on plus k plus k plus one is less than eight लिया एलसीएम, तो ये क्या आएगा, टू के प्लस वन का whole square plus eight k plus one by eight. सही कहा मैंने। मैं इसको केवल कैलकुलेट करके यहाँ तक पहुँचाना चाहता हूँ, ये इसके लेस है कि नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, इसको थोड़ा कैलकुलेट करिए तो इधर आएगा आपका one plus two plus three up to, अरे ये तो थ्री तक लिखो, फोर तक लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, up to k plus k plus one is less than, देखिए इसको खोलते हैं हम, तो ये आ जाएगा आपका, क्या बनेगा ये, <clears throat> ये बनेगा four k square plus one plus four k plus eight k plus one plus eight by eight, लिख सकते हैं इसको। देखिए तो one plus two plus three up to k plus k plus one का whole square is less than, ये है फोर के स्क्वायर प्लस आठ चार बारह के प्लस नाइन अपान एट, तो आ गया one plus two plus three up to k plus k plus one, ये होल स्क्वायर कहाँ से आ गया, is less than, ये क्या लिखा है, अगर इसको ध्यान से देखें ये किस चीज़ का होल स्क्वायर लिखा है, ये टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर बाई एट लिखा हुआ है। अब देखो आपको चाहिए क्या, ध्यान से समझिएगा, यहीं पर लफड़ा फंसा हुआ है। ये आपको चाहिए two k plus one plus one का होल स्क्वायर चाहिए ना, यही लिखा है कि नहीं लिखा है, इसको खोलो जरा, टू के प्लस वन आएगा, two k plus two plus one आएगा, यही लिखा है ना, यानी कि L H S R H S से लेस हो रहा नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये स्टेटमेंट ट्रू है for, so it is true, so यानी इसको चाहो तो लिख सकते हो लेस देन, इसको ऐसे लिख सकते हो two k plus one plus one का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो आप लिखेंगे so it is true, so it is true for n is equal to k plus one also, so it is true for all the values of n। इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है वो हर वैल्यू के लिए सही होता है। एक चीज और, जैसे आपको two k plus three whole square चाहिए, ठीक लिख दिया आपने, आपको चाहिए होता टू के प्लस फोर और है टू के प्लस थ्री, तो देखिए ध्यान से, अगर मैं इसको टू के प्लस फोर लिख देता तो भैया क्या ये अभी भी बड़ा होता कि नहीं होता?
भाई देखिए यहाँ टू के प्लस थ्री है, मान लेते हैं आपको टू के प्लस फाइव चाहिए और बड़ी वैल्यू चाहिए, तो इसको अगर इससे ज़्यादा बड़ी कर देंगे वैल्यू तो तभी भी तो लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड से बड़ी वैल्यू होगी ना, नहीं होगी। जैसे कि आपको हमने भी क्या कहा कि फाइव लेस देन एट चाहिए और हमको यहाँ नाइन चाहिए, तो अगर मैं इसको नाइन कर दूं अपने आप तभी तो फाइव से ये लेस, फाइव से, फाइव से लेस होगा, ठीक है जी। आप अगर रिक्वायरमेंट हो तो इनइक्वलिटी में ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है question number 18 and R D Sharma example number 31। देखिए अब जरा क्वेश्चन का डिजाइन चेंज हुआ है, ठीक है। अब कुछ डिविजिबिलिटी वाले क्वेश्चन हैं, इनका एक कंसेप्ट है, मैं कोशिश करूंगा कंसेप्ट समझ में आ जाए। ये कहते हैं पी एन एक, भाई इसका नाम कुछ देना पड़ेगा ना, तो ये चूंकि एक पॉलिनॉमियल है, एक बहुपद है, तो इसको पी एन मान लिया, n, n plus one, n plus five, तो ये कह रहे हैं मल्टीपल ऑफ, uh, थ्री है ये, मतलब ये थ्री से डिविजिबल है एन की हर वैल्यू के लिए। तो देखिए स्टेप वन में क्या करना है आपको, स्टेप वन में करेंगे for n is equal to one, लिखो जरा एन को वन, तो यहाँ इसका नाम तो पी वन हो गया, ये आएगा one, one plus one, one plus five, तो आएगा two into six is equal to twelve. अब बताओ ये थ्री का मल्टीपल है कि नहीं है, ये थ्री से डिविजिबल है कि नहीं है, तो आप लिखेंगे is multiple of three, is multiple of three, ये थ्री से डिवाइड हो रहा है, ठीक। अच्छा स्टेप टू में क्या करना होता है, स्टेप टू में हमको, हमें मान लेते हैं कि n की एक जनरल वैल्यू है k और k पर ये थ्री का मल्टीपल है। Let for n is equal to k it is multiple of three, मतलब अगर n को k लिख दें, जिसका कि नाम हम पी के लिख देंगे, मतलब पी के नाम नहीं लिख रहे हैं, नाम हम पी के लिख रहे हैं, ठीक है, हाँ तो गलत वर्ड ना समझिएगा। तो आएगा k, k plus one, k plus five. अगर थ्री का मल्टीपल है मतलब क्या हुआ, ये तीन के डिवी-, अ, के टेबल में आएगा ना, three into one, three into two, three into three, तो यानी कि ये कुछ थ्री इंटू लैम्डा टाइप का आएगा, नहीं आएगा। थ्री इंटू कोई नंबर, भाई मान लीजिए पच्चीस ये फिफ्टी बना जाता तो थ्री इंटू किससे करता सेवनटीन, तो सेवनटीन होता, ठीक है। तो हमने कहा थ्री इंटू लैम्डा है, इसका इस्तेमाल हमको भी करना पड़ेगा, ठीक है। अब हमको ये दिखाना है कि n is equal to k plus one जब रखेंगे इसके जस्ट बाद की वैल्यू, तो ये थ्री का मल्टीपल होगा कि नहीं होगा, वही आपकी जो टेस्टिंग है फाइनल टेस्टिंग है। तो स्टेप थ्री देखिए जो हमें करना है, step three for n is equal to k plus one, ये ध्यान रखिए ये रिजल्ट हमको यूज करना है, ठीक है। अब जरा n को k प्लस वन लिखिए तो ये आएगा p k plus one is equal to, ये तो नाम केवल दे रहे हैं, ये ना कहना यहाँ भी इक्वल यहाँ भी इक्वल, ये मतलब ये तो नाम देने का तरीका है, आप चाहो तो इसको स्लैश ऐसे कर सकते हो, हैं, ऐसे आइजन लगा सकते हो, उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये क्या आएगा, ये k प्लस वन आएगा, ये के प्लस वन करोगे तो के प्लस टू आएगा, इसमें के प्लस वन करोगे तो के प्लस सिक्स आएगा। अब आपको ये रिजल्ट कहीं से खोज के लाना है। देखो इसको मैं देखता हूँ, देखिए आपको ये चीज़ चाहिए ना, हमने के के प्लस वन लिखा रहने दिया, ये जो के प्लस टू था ना, इसको के प्लस वन चाहिए हमको, तो मैंने इसको के प्लस वन अलग कर दिया, वन अलग कर दिया। जो के प्लस सिक्स था, थोड़ा के ज़्यादा दुबला बन गया है यहाँ पर, इसको ज़्यादा सेहतमंद कर दो, इसको के प्लस फाइव प्लस वन कर दिया, कोई दिक्कत नो दिक्कत, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट ये थी। अब देखो हमने इस के का मल्टीप्लाई पूरे के प्लस वन से किया, क्योंकि ये पूरा ब्रैकेट हमको एक साथ चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। के का मल्टीप्लाई के प्लस वन से किया, फिर के का मल्टीप्लाई वन से किया तो के आ गया, फिर वन का मल्टीप्लाई के प्लस वन से किया तो के प्लस वन आ गया, वन का मल्टीप्लाई वन से किया, समझ में आ गई बात। अब देखो इस पूरे का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, पहले पहले इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लीजिएगा, इसको ना खोल देना, ये एक साथ चाहिए, इसको डिस्टर्ब ना करना, क्योंकि ये सब ड्रामा करने के लिए ही हमने ड्रामा किया है। के प्लस वन प्लस ये टू के आएगा प्लस टू आएगा, और ये दूसरे ब्रैकेट में है के प्लस फाइव प्लस वन, ठीक है। ये ध्यान रखिए के के प्लस वन के प्लस फाइव को थ्री लैम्डा लिखना है, फिलहाल इसको हम रब कर देते हैं। <clears throat> अब देखो इस के के प्लस वन को पूरा का पूरा ब्रैकेट मल्टीप्लाई किसके साथ कर दें, के प्लस फाइव से, तो ये हो जाएगा के के प्लस वन इंटू के प्लस फाइव चलेगा, प्लस इस के के प्लस वन का मल्टीप्लाई वन से कर दें तो आएगा प्लस के इंटू के प्लस वन प्लस इस टू के का मल्टीप्लाई इससे कर देना, अब ब्रैकेट खोल दीजिएगा तो टू के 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 साथ आएगा तो टू के स्क्वायर आएगा प्लस टेन के आएगा प्लस टू के आएगा, फिर वन का टू का मल्टीप्लाई के से करेंगे तो प्लस का टू के आएगा प्लस का टेन आएगा प्लस का टू आएगा। हमको ये रिजल्ट चाहिए था एक साथ, तो हम ये खोज के ले आए। अब देखो ध्यान से, ये तो पूरा क्या हो गया थ्री लैम्डा, मैंने इसको फिलहाल वहाँ से जो सेकेंड इक्वेशन था वहाँ से चुरा लिया, प्लस अब ब्रैकेट पूरा खोल दो तो आएगा के स्क्वायर प्लस के प्लस, अब थोड़ा कैलकुलेट कर लो, ये टू के स्क्वायर लिख दो plus ten plus two twelve fourteen plus fourteen के प्लस ट्वेल्व। अब देखो ध्यान से, ये थ्री लैम्डा है प्लस के स्क्वायर प्लस टू के स्क्वायर, और कैलकुलेशन सिंपल मैथमेटिकल हो रहा है, ये ब्रैकेट एक साथ चाहिए तो इसको एक साथ ले आए, और कोई दिक्कत नहीं, सिंपली ओपन कर रहे हो आप, अपने आप आ जाएगा। तो ये आएगा थ्री के स्क्वायर प्लस फोर्टीन प्लस वन तो फिफ्टीन के प्लस ट्वेल्व। अब पूरे से थ्री कॉमन दिख रहा है आपको, तो यहाँ आएगा लैम्डा, यहाँ से थ्री कॉमन लिया तो के स्क्वायर, यहाँ थ्री कॉमन लिया तो फाइव के प्लस फोर। अब बताओ थ्री इंटू समथिंग ये है ना भाई, कोई कोई नंबर आएगा ना, ये वन टू थ्री फोर पचास साठ सत्तर, तो is divisible by is also multiple of three.
multiple of 3। यही तो आपको प्रूफ करना था ना कि ये 3 का मल्टीपल होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ आर डी का क्वेश्चन नंबर 24 है। देखिए ये NCERT का ट्वेंटियथ क्वेश्चन है और आरडी का एग्जाम्पल 17 है। ये पीएन लिखा हुआ है ten to power two n minus one और ये प्लस वन, ये पावर में है पूरा, इज डिविजिबल बाई 11। बताना है ये 11 से डिवाइड हो जाएगा पूरा पूरा, एन की चाहे जो वैल्यू रखो, ये जो भी आएगा 11 से डिवाइड हो जाएगा। तो स्टेप 1 क्या करते हैं, जैसा कि हम करते आए हैं, for n is equal to one, one पे चेक करते हैं कि ये 11 से डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा, P one is equal to ten to power two into one minus one plus one, तो ten to power two minus one हो जाएगा वन प्लस वन, देखो 11 आ गया। और ये इज डिविजिबल बाई 11 है कि नहीं है, इज डिविजिबल बाई 11, यानी कि एन इज इक्वल 1 के लिए ये 11 से डिविजिबल है, ठीक है। ये तो प्रूफ हो गया। स्टेप 2 में क्या करेंगे, हमने कहा कि for n is equal to k ये डिविजिबल है, कर देते हैं, तो यानी ये क्या हो जाएगा, ten to power two k minus one plus one. ये 11 से डिविजिबल है का मतलब क्या होता है, जो भी इसका रिजल्ट आएगा वो 11 का मल्टीपल होगा ना, 11 इंटू वन, 11 इंटू टू, कुछ ऐसे ही तो आएगा। तो इसको हमने क्या मान लिया, 11 लैम्डा। अब ध्यान रखिए, जब n को k प्लस वन लिखेंगे तो हमको ये रिजल्ट चाहिए कहीं ना कहीं से, और ये रिजल्ट जब आएगा तो हम क्या लिखेंगे, 11 लैम्डा, क्योंकि हमको इसको यूज़ करना पड़ेगा ना। तो for n is equal to k plus one देखिए क्या करेंगे, for n is equal to k plus one, step 3, ये स्टेप 2 था, स्टेप 3, स्टेप का नाम लिखो ना लिखो, स्टेप ऐसे तो, तो मैं लिखवा रहा हूँ, आप चाहो तो लिखो चाहो ना लिखो। For n is equal to k plus one, अब देखो लिखो यहाँ पर p k plus one is equal to, वो तो नाम है इसका, टेन टू पावर टू, एन को लिखा हमने k plus one minus one plus one. ध्यान से समझिएगा, हमको ये चीज़ कहीं से अलग करनी होगी, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चन आएंगे जब अलग नहीं हो पाएगा तो उसका भी एक, उसकी एक विधा है, उसका एक मेथड है। इसको खोलो तो ये ten to power two k plus two minus one आएगा, कोई दिक्कत? देखो हम अगर इसको करें ten to power two k plus two k minus one अलग कर दें, और जो और plus ten to power two अलग कर दें, इन टू में आएगा, सॉरी कर सकते हैं ना, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं इतने को ten to power two k minus one अलग इंटू टेन पावर टू अलग। जरा ध्यान करिए, एक्सपोनेंशियल की प्रॉपर्टी, अगर बेस इक्वल होता है तो ये पावर ऐड हो जाती है, तो ये बेस इक्वल है, मल्टीप्लाई में दोनों लिखे हैं, पावर ऐड करोगे तो यही तो आंसर आएगा ना। हमने इसको अलग कर दिया और प्लस वन आ गया, ठीक है। अब इस रिजल्ट को दिमाग में रखिएगा। देखो हमारी रिक्वायरमेंट क्या है कि भैया ten to power two k minus one चाहिए, उसके साथ ये हंड्रेड नहीं चाहिए, वन चाहिए। तो इस ये हंड्रेड लिखा है ना, तो अगर हम चाहें तो ten to power two k minus one जो हंड्रेड है इसको वन प्लस नाइन्टी नाइन कर दें, कोई दिक्कत? हमको इसके साथ वन चाहिए ना, तो हंड्रेड को दो भागों पर कर दिया, वन अलग कर दिया और नाइन्टी नाइन अलग कर दिया और प्लस वन, ब्रैकेट खोल दीजिए तो आएगा ten to power two k minus one. जब ब्रैकेट खोलोगे तो इसका मल्टीप्लाई वन से होगा ना, तो यही तो रहेगा केवल, और प्लस नाइन्टी नाइन के साथ आएगा ten to power two k minus one और प्लस वन, इसको एक साथ लिख दिया जाए, ठीक है। देखिए लिखते हैं एक साथ, तो हमने ten to power two k minus one और प्लस वन एक साथ लिख दिया और ये नाइन्टी नाइन वाला स्टेप अलग कर दिया। अभी आप ध्यान से देखिए ये क्या लिखा है, यही तो आपने एलेवन लैम्डा किया इक्वेशन टू में, ध्यान दीजिए इसके पहले जो आपने लिखा है, और plus ninety nine into ten to power two k minus one हमने यहाँ क्या किया है, यूजिंग इक्वेशन टू कर दिया है, है ना। अब देखो टू माना था कि वन माना था, देख लीजिएगा जो भी इक्वेशन हो, क्योंकि इसको वन हमने माना नहीं है, चेक कर लीजिएगा। यहाँ से इलेवन कॉमन हो जाएगा तो आएगा lambda plus nine into ten to power two k minus one. अब देखो ध्यान से, इलेवन के साथ ब्रैकेट में लिखा है कुछ लफड़ा, और ये भी कोई वैल्यू तो आएगी ना, कुछ भी रखोगे, कुछ अगड़म बगड़म तगड़म, कोई वन टू थ्री फोर फाइव पचास साठ सत्तर अस्सी कुछ आएगा ना, तो is also divisible by eleven, divisible by eleven. इसका मतलब क्या होता है, so P N is divisible by eleven, divisible by eleven for all the values of n, all the values of n, her value के लिए, n की हर वैल्यू के लिए ये होगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से, नोट कर लीजिए। <clears throat> देखिए ये ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, आरडी का एग्जाम्पल फोर्टीन है। क्या दिया है, P N is equal to x power two n minus y power two n is divisible by x plus y for all the values of n, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन रटिएगा नहीं, क्यों? ये जो एन है ना, कभी कभी कहते हैं for all even values of n, तो ये ध्यान रखिए कि इवन वैल्यू ऑफ एन में एन की पहली वैल्यू वन नहीं रखी जाएगी, टू रखी जाएगी। अगर इवन वैल्यू होगी तो पहली वैल्यू टू होगी, फिर अगली वैल्यू टू के होगी, फिर आगे टू के प्लस टू होगी। भाई जो भी टू का मल्टीपल होगा वही तो आप लिखोगे ना, तो ये ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो पहले स्टेप वन करेंगे, यहाँ चूँकि ऐसा नहीं दिया गया है, स्टेप वन जैसा कि हर क्वेश्चन में करते आए हैं, For n is equal to one, तो ये क्या आएगा, P one is equal to x to power two minus y to power two, इसको लिख सकते हैं x plus y into x minus y. अब बताओ ये एक्स प्लस वाई से डिवाइड हो जाएगा? अरे भाई इसके अपान में लिखोगे एक्स प्लस वाई तो एक्स प्लस वाई उड़ा देगा इसको, तो is divisible by, is divisible by x plus y, यानी ये एक्स प्लस वाई से डिविजिबल हो रहा है। ठीक है, स्टेप टू देखिए क्या लिखेंगे। स्टेप टू में क्या लिखेंगे कि let for n is equal to k, it is divisible, divisible by x plus y. हमने कहा ये अगर n को k लिख देते हैं तो ये डिविजिबल होगा, मान लेते हैं, तो यानी कि ये हो जाएगा p k is equal to x power two k minus y to power two k. देखो अगर ये x प्लस वाई से डिविजिबल है मतलब क्या होता है, x प्लस वाई का कुछ गुना होगा ना, टू टाइम्स थ्री टाइम्स, तो हमने कहा ये लैम्डा टाइम्स आ रहा है x प्लस वाई के, तभी तो ये कट गया ना, x प्लस वाई डिवाइड करेगा और लैम्डा उसका आंसर आ जाएगा। तो इसको एक क्वेश्चन नंबर वन डाल दो, अब वन वहाँ नहीं डाला है तो यहीं डाल दो। अब स्टेप थ्री थोड़ा गड़बड़ करता है, डिविजिबल में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है। For n is equal to k plus one यहाँ लिखते हैं तो क्या आएगा, ये आएगा x power two k plus two हो जाएगा minus y power two k plus two. अब यहाँ से ये रिजल्ट बाहर निकालना है, थोड़ा टेक्निक होती, टेक्निक यहाँ पर लिखती है। यहाँ पर आप x to power two k कर दो इंटू वाई स्क्वायर इतना प्लस कर दो, और x to power two k कर दो plus into y square minus कर दो, या y to power two k into x square y to power two k into x y square, ये माइनस कर दो प्लस कर दो। देखो ध्यान से, कोई फर्क पड़ता नहीं, आप सेम चीज प्लस करोगे माइनस करोगे कोई दिक्कत है। अब देखो ये रिजल्ट हमको चाहिए, इसको क्या ले सकते हैं, ये लिखा है x to power two k into x square, आप जानते हैं बेस इक्वल होता है तो पावर इस प्रकार से लिखी जाती है, और minus y to power two k into y square plus x to power two k into y square minus x to power two k into y square. अब कॉमन वामन लेने का काम करो, ये ध्यान रखिएगा आपको क्या रिजल्ट लाना है, है ना। देखिए राइटिंग गंदी है इसलिए बड़ा बड़ा लिखते हैं तो थोड़ा सा हो जाता है। देखो अगर इन दोनों इक्वेशंस को देखो, इसको और इसको, क्योंकि हमको अब फैक्टर करने पड़ेंगे ना, और यहाँ से एक्स पावर टू के कॉमन ले लो तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचेगा x square minus y square, और इन दोनों को देखो और यहाँ से वाई स्क्वायर कॉमन ले लो प्लस वाई स्क्वायर कॉमन ले लो, तो यहाँ बचेगा x to power two k positive X to power two k positive minus y to power two k negative. समझ में आई बात, आ गई ना। अब देखो ध्यान से, ये x to power two k है, इसको क्या लिख सकते हो, x plus y into x minus y plus y to power two, और इसकी वैल्यू अभी आप lambda times of x plus y लिख चुके हो। आपने यहाँ क्या किया है, यूजिंग किया है इक्वेशन वन का। अब आपको क्या कॉमन दिख रहा है यहाँ से, एक्स प्लस वाई कॉमन दिख रहा है ना, यहाँ क्या बचेगा, x to power two k in bracket x minus y plus x, ये कॉमन ले लिया है तो लैम्डा इंटू वाई स्क्वायर। जरा ध्यान से देखिए आप, ब्रैकेट के बाहर क्या लिखा है, एक्स प्लस वाई लिखा है ना, और ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है, ये टेक्निक थोड़ा अप्लाई करनी पड़ेगी यहाँ पर, ये टेक्निक आएगी। ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिखा है, कुछ तो रिजल्ट आएगा ना, वन टू थ्री फोर पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे एक्स वाई कुछ भी आएगा। तो अगर अपान में एक्स प्लस वाई कर दोगे तो इसको उड़ा देगा, पूरा कट जाएगा ना। तो is also divisible by divisible by x plus y, so it is divisible by x plus y for all the values of n. तो this is question number 21, note करिए। देखिए ये NCERT का 22 है, आरडी का भी 22 है बाई चांस। लिखा है three to power two n plus two minus eight n minus nine is divisible by eight. Step one easy है, एन को वन रख दो अपने आप आ जाएगा। स्टेप टू इजी है, एन को के रख दो, कह दो डिवाइड है। स्टेप थ्री खतरनाक है, थोड़ा समझना पड़ेगा। तो स्टेप वन की बात करते हैं। Step one for n is equal to one, तो ये पी वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एन को वन रखो जरा, तो three to power two plus two minus eight into one minus nine, तो तीन की पावर कितना आएगा, three to power four minus eight minus nine कितना आएगा, तीन त्रिकोण दो सत्ताईस, तो इक्यासी, इक्यासी माइनस नौ आठ सत्रह, ये माइनस है ना, सही है ना, हाँ, तो माइनस का सत्रह, इक्यासी में सत्रह माइनस करो जरा, हमको ऐसे नहीं आता है, ग्यारह में सात गए कितना आएगा, चार, और यहाँ बचेगा सात, सात में छः, चौंसठ आएगा ना, तो यानी चौंसठ आ गया। अब बताओ ये सिक्सटी फोर एट से डिविजिबल है कि नहीं है, तो आप लिखेंगे is divisible by divisible by eight, तो इसका होता है एन is equal to one के लिए ये सही है, ठीक है। स्टेप टू में हम क्या करेंगे कि let for n is equal to k it is divisible, divisible by 8। तो एन को के रखो तो ये आएगा P K is equal to three to power two K plus two minus eight K minus nine. जब आप कह रहे हो ये डिविजिबल बाई 8 है तो इसका रिजल्ट कुछ आएगा 8 लैम्डा के टाइप का। इसको इक्वेशन 1 डाल दो। अब स्टेप 3 थोड़ा सा दिमाग वाला है, उसको ध्यान से समझ लीजिएगा। For N is equal to K plus one, तो यहाँ नाम दे दिया पी के प्लस वन। इससे कोई मतलब नहीं है इस इक्वल टू से, इसकी कोई नेमिंग करी है, आप लिखो चाहे ना लिखो। देखो ध्यान से, अगर एन को के प्लस वन लिखेंगे तो क्या आएगा, थ्री टू पावर टू, एन को लिखेंगे K plus one plus two minus eight, N को लिखेंगे के प्लस वन। अब देखो ये रिजल्ट लाना है, शर्त ये है कि लाना है, यही शर्त है और क्या शर्त होगी। अब देखो ध्यान से, इसको खोलो, three to power two K plus two plus two minus eight K minus eight minus nine लिख दिया हमने। इसको देखते हैं पहले हम, हमको चाहिए three to power two K plus two, तो three to power two K plus two तो है, ये टू गड़बड़ कर रहा है प्लस का, तो इसको हम चाहें तो three to power two K plus two into three to power two लिख सकते हैं। अभी इसी को आप टच करिएगा, वो, वो पड़ा रहने दीजिएगा, वो तो लिखा ही हुआ है। माइनस एट के माइनस एट माइनस नाइन, जानबूझ के कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं। देखो हमको three to power two K plus one चाहिए, इसका कोफिशिएंट कितना है, 1 है ना, और ये क्या है 9, भाई इसका कोफिशिएंट 1 चाहिए और ये क्या है 9, तो 9 में से 1 अलग कर दो, बचेगा क्या 8। तो इसको हम क्या लिखेंगे, three to power two K plus two, और ये जो 9 है ना उसको लिखेंगे 1 प्लस एट, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, माइनस एट के माइनस एट माइनस नाइन। अब जरा इस ब्रैकेट को खोलते हैं, ठीक है। जब इस ब्रैकेट को खोलोगे तो पहले ये 1 के साथ जाएगा तो क्या हो जाएगा, three to power two K plus two plus eight के साथ मल्टीप्लाई होगा, eight into three to power two K plus two और माइनस का एट के माइनस का एट माइनस का नाइन। अब जो आपको इक्वेशन 2 में चाहिए उसको एक साथ लिखो। देखो three to power two K plus two चाहिए, लिख दिया हमने, माइनस का एट के चाहिए वो यहाँ मिल रहा है हमको, माइनस का 9 चाहिए मिल रहा है हमको, बचा का क्या, एक ये बचा, एक भाई साहब ये बचे, इनको अलग कर दो, प्लस का eight into three to power two K plus two minus का एट। इसको क्या ले सकते हैं, अभी हम बता चुके हैं एट लैम्डा और प्लस ये है eight into three to power two K plus two. हमने यहाँ क्या किया है, इक्वेशन 1 को यूज़ कर दिया है और पूरे से कॉमन क्या दिख रहा है 8, तो lambda plus three to power two K plus two. अब देखो 8 का मल्टीप्लाई किसी चीज़ से करोगे कोई भी रिजल्ट आएगा, कुछ भी आएगा, लेकिन मल्टीप्लाई में 8 है ना, तो यानी 8 का मल्टीपल है कि नहीं है, तो is also, is also divisible by 8, divisible by 8, so it is divisible by 8 for all the values of n, इसलिए n की हर वैल्यू के लिए डिविजिबल होगा। तो this is question number 22 of NCERT and 22 of RD। देखिए क्वेश्चन क्या है, क्या कह रहा है, 23 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 41 to power n minus 14 to power n is divisible by 27। वही तरीका वही है आपका घिसा पिटा। Step 1 for n is equal to 1, तो यहाँ से P1 क्या निकलेगा, 41 to power n minus 14 to power, sorry n को 1 लिखेंगे तो 41 to power 1 14 power 1, यानी 41 माइनस 14 को माइनस करोगे 27 आएगा। अब माइनस करके नहीं दिखा रहे हैं हम, तो is divisible by 27, divisible by 27। So इसका होता है ये n is equal to 1 के लिए सही है। स्टेप 2 में क्या करेंगे कि let it is divisible, divisible by 27 for n is equal to k, तो ये क्या हो जाएगा, ये पी के हो जाएगा और ये हो जाएगा 41 to power k minus 14 to power k। जब ये 27 से डिविजिबल होगा तो 27 लैम्डा लिखेंगे, ठीक है भाई, 27 इंटू समथिंग आएगा ना, वो समथिंग वो लैम्डा है। और स्टेप 3 क्या होगा, for n is equal to k plus 1, इसको इस वाली क्वेश्चन को इस्तेमाल करेंगे और ये रिजल्ट हमको लाना है। देखिए क्या होगा, p k plus one is equal to 41 to power k plus one minus 14 to power k plus one. यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ये रिजल्ट आना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखो इसको थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। तो ये क्या लिखा है, 41 to power k into 41 minus 14 to power k into 14। आप ध्यान दीजिए, इसके पहले वाला एक क्वेश्चन था जिसमें एक्स पावर टू के वाला क्वेश्चन था, तो इसमें कुछ प्लस माइनस करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, इसमें क्या किया, 41 into 14 to power k plus कर दिया और 41 into 14 to power k minus कर दिया। उल्टा कर सकते हो आप, 14 into 41 to power k plus करके माइनस कर सकते हो, केवल थोड़ा कैलकुलेट करने के लिए। अब हमको लाना क्या है, 41 to power k minus 14 to power k चाहिए, 41 to power k minus 14 to power k चाहिए। इसका मतलब मैं इसको और इसको एक साथ लिखूंगा नहीं, देखिए इसको इसको एक साथ लिख करके वैल्यू आ रही नहीं आ रही है, इसको इसको एक साथ लिखे कॉमन क्या दिख रहा है आपको, 41 कॉमन दिख रहा है ना। यहाँ क्या बचेगा, 41 टू पावर के माइनस 14 टू पावर के, और इसमें क्या कॉमन दिख रहा है, 14 टू, एक मिनट देखो 14 टू पावर के, ये तो सेम चीज लिखी है ना, तो 41 माइनस, भाई इसको अगर आप मन में एक्स मान लीजिए, अगर ये मन में एक्स मान लीजिए तो 41x माइनस 14x लिखा हुआ है, तो माइनस 27 इंटू फोर्टीन टू पावर के हो जाएगा ना। सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, सेम सेम टर्म लिखे ना, लाइक टर्म्स है। और ये क्या है, ये आप बता चुके हो 27 लैम्डा और minus twenty seven into fourteen to power के। आपने यहाँ क्या किया है, इक्वेशन 1 को यूज कर दिया, यूजिंग इक्वेशन 1। यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है, 27, तो 41 lambda minus 14 to power k is also divisible, divisible by 27, so it is divisible by 27 for all the values of n। ठीक है, समझ में आ रही है बात। देखिए ये twenty fourth question of NCERT exercise and example 29 of R D Sharma. देखिए ध्यान से, क्वेश्चन कह रहा है कि two n plus one is less than n plus three whole square, मतलब ये चीज़ बड़ी है इससे, एन की वैल्यू चाहे जो, यही तो आपसे कह रहा है ना। तो देखिए स्टेप 1 क्या करेंगे, वही तरीका, for n is equal to 1, इसका एल एच एस निकालो जरा, एल एच एस एन को 1 लिखो कितना आएगा, 3 आएगा ना, और आर एच एस निकालो जरा, तो एन को 1 लिखो तो 1 प्लस थ्री फोर, फोर का स्क्वायर क्या आएगा, 16 आएगा। अब बताओ 3 लेस देन 16 है कि नहीं है, है ना। So it is true, so it is true for n is equal to 1, इसके लिए सही हो गया। स्टेप 2 में क्या करेंगे कि भाई ये let it is true for n is equal to k के लिए सही मान लिया, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा two k plus one is less than k plus three का होल स्क्वायर। बस यहीं पर थोड़ा गाड़ी ध्यान से चलाइएगा, ठीक है, क्योंकि के प्लस वन के लिए चूंकि इनइक्वलिटी में एक साथ लेके चलना पड़ता है। अब देखिए इसको के प्लस वन के लिए कैसे दिखाएंगे हम। अब देखिए के प्लस वन के लिए क्या रिक्वायरमेंट है और उसके लिए हमको करना क्या पड़ेगा। देखिए स्टेप 3 जरा समझने की कोशिश करें, थोड़ा टेक्निकल होता है। For n is equal to k plus one, देखो ध्यान से, <clears throat> अगर मैं n को <clears throat> k प्लस वन लिखता हूं तो यहाँ क्या आ जाएगा, two k plus one plus one, ध्यान से समझिएगा, मतलब ये आएगा two k plus one plus one, यानी ये आएगा टू के प्लस थ्री, यानी टू के प्लस थ्री है ना, और यहाँ पर क्या है टू के प्लस वन, यानी अगर इसमें टू प्लस कर दें तो ये यही रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, अगर इसमें टू प्लस कर दें तो यही रिजल्ट आएगा नहीं आएगा? आएगा ना। अगर टू इधर भी प्लस कर दें इधर भी प्लस कर दें तो कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भैया दोनों तरफ सेम चीज अगर प्लस करेंगे तो वैल्यू तो वही रहेगी, इनइक्वलिटी चेंज होती नहीं है ना। तो मैं दोनों तरफ टू प्लस कर रहा हूं यहाँ पर, है ना, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, और फिर उधर की बात बाद में करेंगे, हमको एल एच एस मिल जाएगा। तो हमने क्या किया कि टू के प्लस वन जो हमारा था उसमें टू प्लस कर दिया, और जो इधर के प्लस थ्री का होल स्क्वायर था इसमें भी टू प्लस कर दिया, और हमने कहा इनइक्वलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अच्छा, अब यहाँ पर बात ये खत्म हो गई, हमारा, हमने इसका यूज कर लिया एक तरीके से, है ना। अब देखो जरा इसको थोड़ा टेक्निक, अगर मैं के प्लस वन आर एच एस में लाना है तो आर एच एस में क्या आना चाहिए? जब यहाँ एन को के प्लस वन लिखेंगे तो के प्लस वन आएगा और प्लस थ्री पहले से होल स्क्वायर, यानी हमको के प्लस फोर का स्क्वायर लाना है, यानी हमको k square plus sixteen plus eight k लाना है, है ना, यही लाना है ना। तो अब देखना पड़ेगा मेरी रिक्वायरमेंट क्या और मुझे मिल क्या रहा है। थोड़ा टेक्निक है, ध्यान से समझिएगा, मैं इसको कहीं लिखे ले रहा हूं। अगर आर एच एस में एन को के प्लस वन लिख देता हूं तो आर एच एस में के प्लस फोर का स्क्वायर चाहिए हमको, तो ये लिखा है k square plus sixteen plus eight k, ये चाहिए। और हमारे पास है क्या, इधर तो आपका टू के प्लस वन प्लस टू आ गया, उधर देखिए जरा खोलिए इसको, k square plus nine plus six k plus two, यानी कि टू के प्लस थ्री इसको लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि रिक्वायरमेंट थी, मिल गया। तो आएगा k square plus six k plus eleven. जरा सावधान, अब यहां लफड़ा फंसा हुआ है। देखिए अगर मैं इधर टू के प्लस थ्री है, है ना, और ये लेस देन इसके है, मतलब ये वैल्यू क्या है, बड़ी है। अगर मैं इसमें k square plus six k की जगह मैं एट के लिख दूं तो क्या मेरी वैल्यू ये बड़ी रहेगी कि नहीं रहेगी, छोटी हो जाएगी? नहीं, वही रहेगी ना। तो एट के कर सकते हैं ना भाई। जैसे अभी हमने कहा कि टू लेस देन सेवन है तो जरूरत पड़ती है एट भी लिख दो, क्या फर्क पड़ता है, वैल्यू तो बड़ी होनी है ना। अच्छा, हमारे पास यहाँ इलेवन है और हमको सिक्सटीन चाहिए, तो अगर मैं इसको सिक्सटीन लिख दूं तो ये वैल्यू अभी भी बड़ी है ना, तो ये साइन तो यही रहेगा ना। तो इनइक्वलिटी में हम ये चीज़ कर सकते हैं, शर्त ये है कि ऐसा करने से ये साइन चेंज ना हो रहा हो, ठीक है। अच्छा, तो यानी कि आपका two k plus three is less than ये के प्लस फोर का होल स्क्वायर आएगा नहीं आया, तो इसका मतलब so it is true, so it is true for n is equal to k plus 1 also, so it is true for all the values of n. इस प्रकार से इस प्रकार की इनइक्वलिटी लगाई जाती है। तो this is the end of the NCERT। R D Sharma का एंड नहीं हुआ क्योंकि आर डी शर्मा में मैं हर एक क्वेश्चन को अलग-अलग अपलोड कर रहा हूँ, तो जो NCERT मिल जाती है वो उसको ब्रेक कर देता हूँ, जिससे डबल मेहनत ना करनी पड़े। आर डी शर्मा के सोल्यूशन आपको मिलते रहेंगे नेक्स्ट द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार।